क्लिक ओन सुब्सक्राइब और फ्लिक ओन दू बेल बटन फोर मोर अब्डेश को सम्भोधिट एक और पूर्वी लद्दाक में एलेसी पर भारत चीन गतिरोध बना हुआ है वहीं देश क्रोना से भी लड़ रहा है इसी बीच प्रधार मत्री नेरेन मोधी आज साम 4 बजे देश को करेंगे सम्भोधिट तूत्रों के मताबिक इस सम्भोधन में वह चीन को बड़ा संदेश दे सकते हैं आच्चा जनक है कि 15-16 जून की मध्य रात्री को भारत और चीन के सैनिको के बीच हिल्सक जड़प हुई थी जिसमें भारत के 20 जवां सहीद हो गय थे जिसके बाद भारत और चीन के बीच लगतार गतीरोध बना हुआ है हाना की कूटनितिक इस्तर पर और सैन इस्तर पर वारता जारी है बता दे की चीन के साथ गलवां भाटी में वास्त्रिक नियंतन रेखा पर चल रहे गतीरोध पर प्रधान मंत्री नरेद्र मोधी ने रविवार को मन की बात में कहा कि भारत मित्रता निभाना भी चानता है लेकिन यरी कोई उसकी भूमी पर आख उठा कर देखता है तो इस किया कि उनका वलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा मोधी ने कहा कि हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया कि वे कभी भी मां भारती के गौरव को आच नहीं आने देंगे लदाक में हमारे जो जवान सहीद हुए उसके सौर को पूरा देश नमन करता है